दोस्तों, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में, जिसमें बात करेंगे Coast Guard एक 2023 बैच के लिए navik db, gd और yantrik के लिए फुल मॉक टेस्ट डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पर डिस्कस किस चीज़ का मॉक टेस्ट करेंगे, सामान्य विज्ञान, मतलब साइंस का क्वेश्चन पेपर नंबर होने वाला है पंद्रह। अभी तक आपने चौदह क्वेश्चन पेपर नहीं लगाए हैं, नहीं दिए हैं, तो प्लेलिस्ट बना हुआ है, पर डे आपको चार बजे स्टार्ट हो जाता है और चौदह मॉक टेस्ट कंप्लीट हो चुका है। पंद्रहवां नंबर क्वेश्चन पेपर होने वाला है Coast Guard पेपर लीक सामान्य विज्ञान, और ये सेक्शन वन के लिए है, मतलब कि सेक्शन वन जो है आपका जीडी में भी आता है, डीबी में भी आता है और yantrik में भी आता है, तो कोई भी बचने वाला नहीं है। मतलब कि यहाँ पे इस सेक्शन वन से और साइंस में दस क्वेश्चन आते हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं आपके एग्जाम के लिए। पैंतीस नंबर का जो सॉरी पैंतीस क्वेश्चन पेपर है यहाँ पे और पंद्रहवां नंबर डिस्कस करेंगे। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और डिस्कस कर लेते हैं क्वेश्चन को। उससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। इसमें सपना है Coast Guard में ही जाना है तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लीजिए ताकि जो भी अपडेट आए, रेगुलर अपडेट आपको दिया जाता है, जो भी अपडेट आए सबसे पहले आप तक पहुंच जाए और टाइम टू टाइम अपडेट दिया जाता है, ये नहीं कि आज का कल और कल का परसों। ओके, तो वहाँ से आपको जुड़ जाना है एंड टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा, वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, इसका पीडीएफ वहीं पे मिलेगा और पूरा का पूरा पीडीएफ मिल जाएगा। कब मिलेगा वो भी मैं आपको बता दूंगा। तो चलिए वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कर दीजिए एंड स्टार्ट करते हैं सेशन को। चलिए अभी डिस्कस करने वाले हैं पेपर सेट नंबर पंद्रह, मतलब कि क्वेश्चन पेपर पंद्रहवां, पैंतालीस मिनट का टाइम रहता है, साठ क्वेश्चन रहते हैं, निगेटिव मार्किंग नहीं रहता है। और अभी डिस्कस करेंगे साइंस का क्वेश्चन पेपर, जिसमें से आपको दस क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन वन से। एंड क्वेश्चन वन में दे रखा है सबसे पहला क्वेश्चन जो दे रखा है आपका ऑप्टिक्स से आ रखा है। तो चलिए इंपॉर्टेंट चैप्टर है आपके एग्जाम के लिए, चाहे वो सेक्शन वन की बात कर ले या फिर टू की बात। ओके, तो चलिए क्वेश्चन नंबर वन, और यहाँ से आपको बताना है नेत्र दोष का नाम बताएं जिसमें व्यक्ति एक ही स्थान ऊर्ध्वाधर तथा क्षैतिज रेखाओं को फोकसित नहीं कर सकता है। बताइए, ऐसा एक नाम बताइए, मतलब नेत्र दोष का नाम बताइए। और जैसे कि आपको ऑप्शन में दे रखा है अबिंदुकता और उसके बाद निकट दृष्टि दोष, दीर्घ दृष्टि दोष, इनमें से कोई नहीं। तो नेत्र दोष का नाम बताना है जिसमें से व्यक्ति एक ही साथ ऊर्ध्वाधर तथा क्षैतिज रेखाओं को फोकसित नहीं कर पाता है, कर सकता है, ऊर्ध्वाधर और क्षैतिज। Okay, horizontal and vertical. Okay, तो चलिए अब आंसर आपका कौन सा राइट होगा देखते हैं। Which option is correct, A B C and D. अबिंदुकता, फिर निकट दृष्टि दोष, दीर्घ दृष्टि दोष या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है क्वेश्चन नंबर वन, और वन का राइट आंसर जो हो जाएगा आपको वो बता देता हूँ। इसमें से अगर थोड़ा सा ही माइंड यूज़ कीजिएगा तो ऊर्ध्वाधर आपका और क्षैतिज रेखा को फोकसित नहीं कर सकता है, वो कब होता है, जब वो किस दोष से, तो अबिंदुकता दोष से प्रभावित हो, जो कि ऑप्शन ए में आपको दे रखा है। चलेंगे क्वेश्चन नंबर टू पे। ओ भाई साहब, खतरनाक खतरनाक क्वेश्चन आ चुके हैं, लेवल बढ़ चुका है साइंस के पेपर का, जैसे कि बहुत सारे बच्चे बोल रहे थे कि इजी इजी आ रहा है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर टू पे चलेंगे और क्वेश्चन नंबर टू में दे रखा है ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में कुछ बैक्टीरिया द्वारा खाद से ऊर्जा मुक्त करने की क्रिया को क्या कहते हैं।
ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में कुछ बैक्टीरिया द्वारा खाद्य से ऊर्जा मुक्त करने की क्रिया को क्या कहते हैं, आपको बताना है कमेंट सेक्शन में। और देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है। तो सबसे पहले देखते हैं कौन बताता है ऊर्जा मुक्त करने की क्रिया को क्या कहते हैं। ऑप्शन ए में दे रखा है श्वसन, बी है अवायवीय श्वसन, सी में दे रखा है वायवीय श्वसन और डी दे रखा है इनमें से कोई नहीं। ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में कुछ बैक्टीरिया द्वारा खाद से ऊर्जा मुक्त करने की क्रिया को क्या कहते हैं। ओके, तो देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है श्वसन, अवायवीय श्वसन या फिर वायवीय श्वसन या फिर इनमें से कोई नहीं। तो मैं आपको बता दूं इसका जो राइट आंसर होने वाला है मुक्त करने की क्रिया को क्या कहते हैं। कुछ बैक्टीरिया द्वारा खाद से ऊर्जा मुक्त करने की जो क्रिया होती है उसे क्या कहते हैं। तो चलिए मैं बता दूं आपका जो राइट आंसर होने वाला है वो आपका अवायवीय श्वसन होने वाला है, जो कि ऑप्शन बी में आपको मिल जाएगा। चलेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री पे एंड क्वेश्चन नंबर थ्री में दे रखा है हमारे शरीर में लाल रक्त कोशिकाएं कहाँ बनती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई साहब, और भी भी आई सारे ये आज के क्वेश्चन जो रहने वाले हैं टॉप लेवल के रहने वाले एग्जाम में यहाँ से एक दो क्वेश्चन फिक्स है मिलने वाले हैं। हमारे शरीर में लाल रक्त कोशिकाएं कहाँ बनती हैं? हमारे शरीर में लाल रक्त कोशिकाएं कहाँ बनती है? ऑप्शन ए में देखा हृदय, बी है अस्थिमज्जा, सी है गुर्दा और डी है इनमें से कोई नहीं। तो चलिए फटाफट बताइए, देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है कि हमारे शरीर में लाल रक्त जो कोशिकाएं बनती है वो कहाँ से बनती है, मतलब कि कहाँ पे बनती है। ओके, हृदय में, अस्थिमज्जा में, गुर्दे में, इनमें से कोई नहीं। तो चलिए मैं आपको बता दूं जो आपका थर्ड का जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या होगा, मैं आपको बता देता हूं। तो जो राइट आंसर होने वाला है वो होने वाला है अस्थिमज्जा, जो कि ऑप्शन बी में आपको मिल जाएगा। चलेंगे क्वेश्चन नंबर फोर पे एंड क्वेश्चन नंबर फोर में दे रखा है दूध को दही से कौन सा बैक्टीरिया बदलता है। ओके, ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है एग्जाम में आपके। ओके, दूध को दही से कौन सा बैक्टीरिया बदलता है, मतलब दूध को ये कई बार चेंजमेंट करके क्वेश्चन आया है। दूध को दही में परिवर्तित करना कौन सी बैक्टीरिया बदलता है, तो आपको बताना है अकार्बिक, इकोली, लैक्टोबैसिलस और डी, इनमें से मतलब कि कोई नहीं। तो मेरे ख्याल से ये आंसर आपका सभी का सही होना चाहिए, तो ज़्यादा इस पर समय नहीं लेंगे। फिर भी आप बताइए कि इसका जो राइट आंसर क्या होगा। हो सकता है आपके एग्जाम में आ जाए, बहुत सारे बच्चों को पता होगा कि नहीं पता होगा, क्योंकि पर डे नए नए बच्चे जुड़ते रहते हैं। तो इसका राइट आंसर मैं आपको बता दूं लैक्टोबैसिलस होगा, जो कि ऑप्शन सी में आपको मिल जाएगा। चलेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव पे एंड क्वेश्चन नंबर फाइव में दे रखा है कि मानव रक्त में प्लाज्मा कितने प्रतिशत होता है। भाई साहब इसको लगा लीजिए वी वी आई या फिर वी वी आई पी, जो आप लगाना चाहे लगा लीजिए। मानव रक्त में प्लाज्मा कितने प्रतिशत होता है? ऑप्शन ए में दे रखा है चालीस परसेंट, बी है पचपन परसेंट, सी में दे रखा है पैंतीस परसेंट और डी में दे रखा है पचास परसेंट। तो मानव रक्त में प्लाज्मा कितने प्रतिशत होता है वो आपको बताना है, चालीस परसेंट, पचपन परसेंट, पैंतीस परसेंट, पचास percent. Okay, question number five और फाइव का देखते हैं सबसे पहले राइट आंसर कौन देता है। तो देखिए कौन बताता है राइट आंसर, सबसे पहले कौन बताता है, तो मैं आपको बता दूं तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मानव रक्त में जो प्लाज्मा कितने प्रतिशत होता है, प्लाज्मा का जो प्रतिशत होता है वो होता है फिफ्टी फाइव परसेंट, मतलब कि पचपन परसेंट, जो कि ऑप्शन बी में आपको दे रखा है। चलेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स पे एंड क्वेश्चन नंबर सिक्स में दे रखा है क्या, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में दे रखा है, क्यूनन प्रक्रिया में निम्न में से किसका निर्माण होता है? क्यूनन जो प्रक्रिया होती है इनमें से क्या निर्माण किया, क्या निर्माण होता है? ऑप्शन ए में दे रखा है इथाइल अल्कोहल, बी में है मिथाइल अल्कोहल, सी है कार्बन डाइऑक्साइड और डी है एसिटिक अम्ल। तो चलिए यहाँ पे हम बात करेंगे, इसका आंसर क्या होगा? Which option is correct, ethyl alcohol, methyl alcohol, carbon dioxide या फिर एसिटिक अम्ल। किण्वन प्रक्रिया में इनमें से किसका निर्माण होता है? तो मेरे ख्याल से ये बैच वाले बच्चे ना बताएंगे तो दिक्कत होगा भाई साहब, बाकी लोग तो हो सकता है गलत बताए, लेकिन आप लोग गलती ना करिएगा। इसका राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर है सिक्स और सिक्स का देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है। तो मैं आपको बता दूं सिक्स का जो आंसर होने वाला है वो आपका कौन सा होगा, जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए। तो मैं आपको बता दूं जो इसका आंसर हो जाएगा हो जाएगा इथाइल अल्कोहल, जो कि ऑप्शन ए में आपको मिल जाएगा। हाँ, चलेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन पे। सेवन नंबर क्वेश्चन में क्या दे रखा है, लोहे के जंग लगने की प्रक्रिया कहलाती है। भाई साहब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लगा लीजिएगा, एग्जाम में आया भी है, एग्जाम वाला क्वेश्चन है भाई साहब, लगा लीजिएगा एग्जाम वाला, ओके सॉरी एग्जाम वाला। लोहे के जंग लगने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? ऑप्शन ए दे रखा है अवकरण, बी है ऑक्सीकरण, सी है अधिशोषण और डी है अवशोषण। तो लोहे के जंग लगने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? अवकरण, ऑक्सीकरण, अधिशोषण, अवशोषण। ओके, तो which option is correct and correct answer कौन सा होगा आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर है आपका सेवन और सेवन का राइट आंसर देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है। तो मैं बता दूं आपको, लोहे के जंग लगने की प्रक्रिया जो कहलाती है क्या कहलाती है, क्या कहलाती है भाई साहब? ऑक्सीकरण कहलाती है, जो कि ऑप्शन बी में आपको मिल जाएगा। चलेंगे क्वेश्चन नंबर एट पे, एंड क्वेश्चन नंबर एट में दे रखा है, क्या दे रखा है क्वेश्चन नंबर एट में? कोई वस्तु, कोई वस्तु सॉरी क्वेश्चन नंबर एट में दे रखा है कोई वस्तु जिसे के, जिसे कि तार में आहरण कर सके उन्हें क्या, क्या कहते हैं? आहरण कर सकते सके उन्हें क्या कहते हैं? तार में आहरण कर सके उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन ए में दे रखा है तन्य, बी है लचीला, सी है धात या फिर डी है इनमें से कोई नहीं। तो चलिए बताइए ये आंसर इसका क्या होगा। और देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है। क्वेश्चन नंबर है एट और एट का राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका क्या होगा, तो वो आपका हो जाने वाला है तन्य, जो कि ऑप्शन ए में आपको मिल जाएगा। एंड चलेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन पे, और क्वेश्चन नंबर नाइन में क्या दे रखा है वो भी देख लीजिए आप। क्वेश्चन नंबर नाइन में दे रखा है हाइड्रोजन पर ऑक्साइड का सही सूत्र है। और भाई साहब ये आप गलत बताइएगा बैच वाले से, तो भाई साहब क्योंकि ऑलरेडी प्रोवाइड करा रखा है, पूरा का पूरा सूत्र ही प्रोवाइड करा रखा है कि कौन सा क्या है। तो हाइड्रोजन पर ऑक्साइड का सही सूत्र क्या है आपको बताना है। H two O two option A में, बी में है H two, H two O के मतलब पूरा टू और एच टू ओ और two H two O. Okay, तो which option is correct, A B C and D में आपको बताना है कि कौन सा राइट आंसर होने वाला है। क्वेश्चन नंबर है नाइन और नाइन का मैं बता दूं आपको, हाइड्रोजन जो परऑक्साइड का सही सूत्र जो होता है वो होता है कौन सा, एच टू ओ टू, जो कि ऑप्शन ए में आपको मिल जाएगा। एंड चलेंगे क्वेश्चन नंबर टेन पे, जो कि आपका लास्ट क्वेश्चन है। ओके, हवा में ऑक्सीजन का क्या प्रतिशत है? मेरे ख्याल से सभी लोग बता देंगे, फिर भी एक बार बताना चाहे तो ये ऑप्शन ए में देगा twenty point nine nine percent, मतलब कि बीस point nine nine percent, B में दे रखा है ट्वेंटी थ्री परसेंट, सी में देगा nine point eight percent, D में एटीन परसेंट। तो देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे बच्चे हो सकता है गलती करेंगे करेंगे गलती करेंगे। चलिए मैं आपको बताता हूँ इसका आंसर गलती करेंगे बच्चे। ओके, बहुत सारे बच्चे ए भी बोलेंगे और बहुत सारे बच्चे बी भी बोलेंगे। चलिए मैं आपको बता दूं, ये तो मान लीजिए गलत है। चलिए इसमें से कौन सा आंसर सही होगा? तो बी आपका आंसर सही नहीं होगा भाई साहब, ये भी गलत है आपका, ये भी गलत है। आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए वाला ऑप्शन। तो हवा में ऑक्सीजन का क्या प्रतिशत है, तो ये यहाँ पे आपको बच के रहना होगा अगर, ओके, तो यहाँ पे आपको ध्यान देना होगा। ओके, तो ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। एंड ये थे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट मेरे ख्याल से आज के एग्जाम, एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन एक मिलना ही मिलना है, ये आप लिख लीजिएगा। अब जिस शिफ्ट में आ जाए, हर शिफ्ट में की बात नहीं करेंगे, लेकिन जिस शिफ्ट में आ जाए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए एंड बहुत जल्दी आप लोग बता दीजिए कि 25 क्वेश्चन का सेट लगाए या फिर 50-50 करके क्वेश्चन को सेट लगाया जाए, जिसमें सामान्य विज्ञान, मैं तो चाहूँगा कि इसमें से सामान्य विज्ञान का ये टेस्ट लगाया जाए और इस तरीके से नहीं, कुछ अलग डिज़ाइन से मैं आपको उसको बता दूंगा। और टाइम आप लोग बता दीजिए, मैं ट्राई सोच रहा हूँ कि रात में लगा दिया जाए, क्या रात में 8 बजे लगा दिया जाए क्या, आप लोग बता दीजिए कमेंट सेक्शन में। वीडियो को लाइक कर दीजिए, सच में सपना है तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर अभी तक नहीं किया है तो, अदरवाइज आप किसी स्किप करके जा सकते हैं अगर आपका सपना Coast Guard नहीं है तो। एंड वीडियो को लाइक कर दीजिए, पीडीएफ आपको मिल जाएगा पूरा का पूरा। 15 यहाँ पे 15 हो गए ना, हाँ आज 15 हो गया, तो 15 आपका जो मॉक टेस्ट है, एक क्वेश्चन पेपर है आपका पूरा, मतलब पूरा का मिल जाएगा, मतलब कि इंग्लिश हो, इंग्लिश साइंस पूरा आपको मिल जाएगा। कब वो मैं आपको बता दूंगा एक वीडियो के माध्यम से, तो शेयर कर दीजिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।